Hello everybody, how are you? Myself Manisha Rai. देखो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे subject English, page number 33 और 34। Trace the pattern to complete the snakes. यहाँ पर देखो ट्रेस है और पिक्चर्स किसका है? एस फॉर स्नेक, स्नेक यानी कि सांप। तो देखो हम फिंगर से उसको ट्रेस कर रहे हैं स्मॉल लेटर एस। अब हम यहाँ पर ये डॉट डॉट ज्वाइन करेंगे ऐसे, तो ये हुआ स्मॉल लेटर एस ऐसे हो गया ये small letter S. Trace and write letter S. तो देखो कैपिटल लेटर एस में रेड लाइन से ब्लू लाइन लिखना है और स्मॉल लेटर एस में ब्लू से ब्लू लाइन में लिखना है। देखो बच्चों, आपको याद रखना है स्मॉल लेटर एस आता है तो उसको ब्लू से ब्लू लाइन में ही लिखना है ऐसे। तो ये हुआ स्मॉल लेटर एस। देखो यहाँ पर डॉट है, वहां से ही स्टार्ट करना है ऐसे। देखो मैं लिख रही हूँ ब्लू से ब्लू लाइन में S for sandwich, S for sun, S for salad, S for sunflower और एस फॉर स्नेक। अब देखो बच्चों पेज नंबर 34 पर देखो यहाँ पर listen and repeat the names of the pictures that begin with S. S से स्टार्ट होते हैं वही पिक्चर से। S for salad, S for soap. देखो बच्ची रो रही है ना, S for soap, S for sunflower, S for salt. Salt यानी कि मीठू। Say the name of each pictures, match the pictures that begin with the same letter. यहाँ पर पिक्चर्स है दोनों साइड पे, तो same same pictures begin with the same letter. Same letter से स्टार्ट वाला पिक्चर्स को हम मैच करेंगे। पहले देखो बच्चों, M for mango, P for pudding, R for rabbit, S for soap. यहाँ पर P for parrot, M for mirror, S for sun और आर फॉर रॉकेट. तो सेम लेटर वाला सेम पिक्चर्स हम यहाँ पर मैच करेंगे। तो पहला पिक्चर्स है एम फॉर मैंगो। तो यहाँ पर एम वाला कौन सा पिक्चर्स है? एम फॉर मिरर। तो देखो M for mango, M for mirror, M for mango, M for mirror. P for pudding, P for parrot, P for pudding, P for parrot. दोनों पी से स्टार्ट होता है तो हमने उस पर मैच किया। R for rabbit, R for rocket, R for rabbit, R for rocket. फिर S for soap, S for sun, S for soap, S for sun. तो हम उसको ऐसे मैच करेंगे। समझ में आया? अब फिर से एक बार देखो बच्चों, M for mango, M for mirror, P for pudding, P for parrot, R for rabbit, R for rocket, S for soap, S for sun. अब देखो बच्चों, आपको यहाँ पर होमवर्क करना है। यहाँ पर लिखना है स्मॉल लेटर एस। देखो बच्चों, स्मॉल लेटर एस ब्लू से ब्लू लाइन में लिखना है, ऐसे आपको लाइन ड्रॉ करनी है, ओके, ऐसे हुआ। यहाँ पर पूरा का पूरा पेज स्मॉल लेटर एस लिखना है और यहाँ पर पेज नंबर थर्टी फोर वाला जो हमने अभी मैच किया था वही होमवर्क आपको करना है। ओके बच्चों, बाय। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में।